हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो गाइस सुबह के सात बज रहे हैं और हम लोग सुबह के सात बजे मॉर्निंग में कहाँ जा रहे हैं ये आप लोग सोच रहे होंगे। तो मैं बता दूँ कि हम लोग जा रहे हैं अपने मकान के नागर पर और मैं खासकर मुंबई से इसी के लिए आई थी क्योंकि मकान का नागर है हमारा, मतलब मकान जो है वो बनवाया हमने, तो उसके नागर में हम लोग जा रहे हैं। तो पूरा प्रॉपर मैं आपको दिखाऊँगी। तो सुबह के सात बजे हम इसलिए गाँव से निकल रहे हैं ग्वालियर के लिए और सबसे पहले मैं अपने ससुराल आई थी, वहाँ से मैं अभी मकान के नागर पे जा रहे हैं हम लोग। तो ये पहला कदम हम अपने मकान में रख रहे हैं, तो पैर छू लेंगे क्योंकि फ़र्स्ट कदम है अपने मकान में, नए मकान में। तो एक्साइटमेंट खुशी तो होती ही है, बहुत ज़्यादा होती है। और मेरी देवरानी है ये दोनों छोटी और इनके बच्चे हैं इनके साथ, जैसे कि अनुराग, टुन्नू और इंद्रेश, कुन्नू और श्रुति, ये सब बच्चे हैं। थोड़ी देर में पूजा भी स्टार्ट हो जाएगी और पूजन वगैरह जो है होता है ना मकान के नागर पे जो प्रोसेस रहती हैं वो, वो स्टार्ट हो जाएगी अभी थोड़ी देर में। और खाना वाना भी है, तो हम लोग इसलिए जल्दी आ गए थे क्योंकि आ, मतलब फिर जो कार्यक्रम जो होता है ना वो स्टार्ट हो जाता है, तो फिर मतलब घर की लेडीज ही घर में नहीं होंगी तो कैसे चलेगा, तो इस वजह से हम लोग जल्दी आ गए थे। और जो मेरी सास वगैरह है और जो और लेडीज़ें आनी है ना गाँव से, वो बाद में आएँगी, हम लोग पहले आ गए थे, अभी वो भी आ जाएँगी थोड़ी देर में। तो बस यहाँ पे पूजा वूजा जो स्टार्ट होने वाली है, तो मैं आपको अपनी देवरानियों से मिला देती हूँ। तो ये येलो कलर की साड़ी है वो मुझसे छोटी है और यो रेड कलर की साड़ी में है यो मुझसे छोटी उससे भी छोटी, मतलब तीसरे नंबर की है। और ये है हमारा घर जो मैं थोड़ा बहुत आपको झलक दिखा ले दिखा देती हूँ, अंदर से दिखा रही हूँ और बाहर से मैं इसका प्रॉपर एक वीडियो बनाऊंगी, उसको मतलब पूरा हाउस टूर व्लॉग बनाऊंगी, उसमें मैं आपको पूरे घर के बारे में जो है दिखाऊंगी। अभी तो ऐसे ही हाल फ़िलहाल दिखा रही हूँ, जो बड़ा जो रूम है उसी में हम लोग रुके हैं अभी हाल फ़िलहाल के लिए, तो वही। और ये जो साड़ी थी वो मैंने मुंबई से ली थी, लेकिन आपको दिखा नहीं पाई थी। तो ये मोबाइल में इतने अच्छे से कैप्चर नहीं हो पा रही है, लेकिन रियलिटी में इसका कलर और बहुत अच्छी साड़ी थी, कलर वाला। तो यहाँ पे गीत वगैरह हो रहे थे, नाच गीत जो है, मतलब हमारे यहाँ जो कोई भी शुभ काम होता है तो ऐसे नाच गीत होते हैं, तो बस वही हो रहा था। और यहाँ पे मेरी बड़ी भाभी ने डांस भी किया है, मतलब डांस मतलब नाच नाच जो बोलते हैं ना, जो ढोलक पे होता है, वही जो है वो उन्होंने किया है। और मायके से मेरे पापा मम्मी वो मम्मी को छोड़ के पापा भाभी बहन वगैरह सब लोग आए थे, भाई वगैरह। तो और छोटी भाभी ने भी यहाँ पे जो नाच नाच किया था, वो उनका भी छोटी सी क्लिप मैंने आपको दिखाऊँगी। और ये जो मैं क्लिप है ना, मुझे, मैंने कहीं से ली थी मतलब मैंने खुद बना बना नहीं पाई थी। अगर मैं बनाती तो पूरी फुल होती, लेकिन मैंने नहीं बनाई थी। मुझे इतना टाइम नहीं था तो किस, जिसने बनाई थी उससे मैंने क्लिप ले लेती हूँ और वो आप आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और ये मेरी छोटी भाभी हैं जिन्होंने नाच किया था और मेरी सास जो है वो, जो पैसे होते हैं वो न्यौछावर करते हैं। तो बस, और मैंने भी यहाँ पे डांस किया था थोड़ा सा। मतलब मुझे आता नहीं है, लेकिन सब लोग बोल रहे थे कि नहीं करना पड़ेगा करना पड़ेगा तो फिर अच्छा भी नहीं लगता है तो इस वजह से मैंने भी थोड़ा सा किया था। मुझे आता नहीं है, मैं डांस कर लेती हूँ, लेकिन नाच वगैरह मुझे नहीं आता, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत कोशिश की मैंने और मतलब देख ताक के जैसा होता है वैसा मैं कर लेती हूँ। तो बस यही सब जो है वो इन्जॉय चल रहा था, नाच गीत हो रहे थे सब कुछ। और अभी सुबह हो चुकी है और उसके बाद मैंने कोई सूट नहीं किया। तो बहुत सारे काम होते हैं जिसमें मैं बिज़ी हो गई। तो यहाँ पे जो है हवन हुआ था तो हवन का जो चीज़ ये यहीं पे रखा रहेगा क्योंकि इसको शुभ दिन देख के ही हटाया जाता है। तो आज तो इसको नहीं हटाएँगे, यहीं पे रखेंगे। पूरा घर बिखरा हुआ है, आपको एक बार एक झलक दिखा देती हूँ। तो ये सब साफ़ करना पड़ेगा। और मेरी देवरानी का दिल्ली से सारा सामान आ गया था, वो पहले दिल्ली रहती थी तो वही सब शिफ्ट कर रहे हैं। और बस आज बहुत ज़्यादा थकान हो गई है क्योंकि सब घर ऐसा ही है तो समझ सकते हो आप कैसा लग रहा है। और घर भी एकदम मैसी है तो थोड़ा हो जाता है। तो सारा घर जो है वो डेकोरेट करना पड़ेगा तो हाल फ़िलहाल सामान रख देंगे, फिर उसके बाद धीरे धीरे करते रहेंगे। तो बस इस आज के व्लॉग्स में इतना ही। अब मिलते हैं मैं आपको अपने अच्छे से व्लॉग के साथ। अब आपको अच्छे अच्छे व्लॉग्स देखने को मिलेंगे तो जुड़े रहिए मेरे व्लॉग के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।